Hello everyone, I am Priyanshi and welcome back to our channel. आज के वीडियो में मैं थोड़ी information देने वाली हूँ UK की major updates जो अभी-अभी आई है. So students, are you ready to know the latest information about the UK's major update? So let's begin. तो पहली update ये है कि वहाँ पे जो अभी-अभी एक news आ रही थी कि UK में बहुत से rules change होने वाले हैं, वहाँ पे अभी universities बहुत सारी कम हो रही है, बहुत सारी universities में admission नहीं मिलता है और visas के लिए भी दिक्कत आती है. तो ये सब fake news है, अभी-भी ही news आई है कि वहाँ पे अभी कोई भी rule नहीं change होने वाला है, तो आप September in Tech के लिए without any fear अपनी file रख सकते हैं. And the second update is, अभी आपने सुना होगा कि वहाँ पे बहुत से students ऐसा बोलते हैं कि वहाँ पे jobs नहीं है और अभी UK की government post-study work permit के रोपने के लिए भी सोच रही है, तो student ये भी एक wrong information है, क्योंकि वहाँ पे post-study work permit के लिए भी कोई rule नहीं change होने वाला है, होने वाला था पर अभी नहीं होने वाला है, क्योंकि रिशिस अनक और उनकी जो committee है, तो उनी सभी लोगों ने ये decline किया था, तो अभी वो लोग ये कोई rule change नहीं कर रहे हैं, तो आप without fear अपनी studies के लिए भी जा सकते हैं, और वहाँ पे post-study work permit भी apply करके अपना dream fulfill कर सकते हो, तो students आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, UK student visa पे अभी जाने के लिए, और अगर आप September intake सोच रहे हो, तो आप without any delays अपनी process आगे बढ़ा सकते हो, मैं ये वीडियो इसलिए बना रही हूं, क्योंकि मैंन बहुत से students को सुना है, कि उन्होंने अपनी process stop कर दी है, due to some such changes, बट अभी वहाँ पे कोई rule नहीं change हो रहा है, वहाँ पे आपको post-study work permit भी मिलेगी, तो student ये ही अच्छा मौका है, कि आप September intake में अपनी process आके बढ़ा के वहाँ पे चले जाए, तो आपको कोई unchanged rules नहीं मिले और अभी तीसरी update मैं बताने जा रही हूँ, जो कि ये है कि बहुत से students ऐसा भी बोलते हैं कि अभी UK में scholarships नहीं मिलेगी, तो students ऐसा भी कुछ नहीं है, वहाँ पे scholarship भी मिलेगी, और ये September intake में तो confirm scholarships है ही, जैसे कि मैं कुछ universities mention करूंगी, अगर आप ये university में जाते हो, तो ही रहेगी, जैसे कि university of East London है, उसमें आपको 1500 pound scholarship रहेगी, D side university है, उसमें आपको 3500 scholarship रहेगी, London South Bank university है, उसमें आपको 2000 scholarship मिलेगी, तो students ये university, कुछ universities के बारे में मैंने आपको बताया है, तो आप बिल्कुल ही फिकर मत कीजिए, और September 24 intake के लिए, अगर आपने process चालू कर दी है, तो उसको continue कीजिए, और अगर आप करना भी चाते हो, तो आप अभी भी कर सकते हो, क्योंकि अभी वहाँ पे कोई rules नहीं change हुए, और students को scholarship भी मिलती ही, मिलत क्योंकिर का उन्यार के लिए, पुरी से अभी हुए, और आप श कर दा efficient Stew